बच्चों दिस इज एक्सरसाइज 1.4 का फर्स्ट क्वेश्चन। अच्छा बच्चों, इसको कैसे करा जाए, सिंप्लीफाई करना है। अच्छा बच्चों देखिए, सबसे पहले अंडर रूट फोर्टी फाइव में minus three under root twenty plus four under root five. तो बच्चों इसको कैसे करे, करा जाए, इसको सिंप्लीफाई करना है। तो बच्चों सबसे पहले अंडर रूट फोर्टी फाइव है ना जो, इसका मैं क्या करता हूँ, फैक्टर निकालता हूँ। देखो कैसे निकलेगा फैक्टर इसका। तो फोर्टी फाइव मैं इसका फैक्टर निकाल देता हूँ, ये हो जाएगा फाइव नाइन जा थ्री थ्री जा थ्री वन जा। तो देखो बच्चों ये तीन दो बार आ गए, तो इस दो बार को मैं सिर्फ एक ही बार थ्री लिखूंगा, और ये जो अकेला बच जाता है ना वो अंडर रूट फाइव हो जाता है। जो अकेला बचेगा वो अंडर रूट में आ जाएगा, क्योंकि ये अंडर रूट में था देखो। और मैंने एक चीज़ आपको बताई थी, जैसे under root five into under root five क्या होता है, क्या होता है बच्चों, फाइव होता है। तो देखो ये भी तो अंडर रूट में ही है, तो under root three under root three क्या हो जाएगा, थ्री, और ये एक फाइव अकेला बच गया तो ये अंडर रूट फाइव हो जाएगा। तो ये देखिए ये फोर्टी फाइव के फैक्टर्स है, तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, थ्री अंडर रूट फाइव लिख सकता हूँ माइनस। अब ऐसे ही मैं क्या करूँगा बच्चों, ये ट्वेंटी का निकालता हूँ, ट्वेंटी का, तो फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फोर जा ट्वेंटी, टू टू जा टू वन जा। तो ये देखो under root two under root two, ये हो जाएगा टू, और ये अंडर, ये अंडर रूट फाइव रह, ऐसे ही रहेगा। तो ये हो जाएगा। अब ये three into two under root five था, अब थ्री टू जा क्या हो जाता है बच्चों, वो मैं नेक्स्ट उसमें करूँगा, सिक्स होता है, और ये फोर अंडर रूट फाइव। तो देखो बच्चों सब में मैं under root five under root five under root five लिया, तो ये हो जाएगा बच्चों three under root five minus six under root five plus four under root five. तो बच्चों देखो ये भी प्लस ये भी प्लस, चार पाँच छः सात, तो ये हो जाएगा seven under root five minus six under root five. तो देखो seven under root five minus six under root five, देखो ये सेवन का सात, सात अंडर रूट फाइव है और उसमें सिक्स अंडर रूट फाइव है, तो सीधे सीधे हो जाएगा under root five. So this is my answer. तो बच्चों आराम से अटेम्प्ट करना है, बहुत ईजीली, बहुत प्यार से सिंप्लीफाई करते करते जाना है और बहुत ईजी हो जाएगा हमारे लिए।